Hello everyone, तो कैसे हैं आप सभी?
Hello everyone, I hope एकदम बढ़िया होंगे और हम आपका स्वागत करते हैं आप सभी के,
अपने चैनल learn and fun पे। मेरा नाम है तान्या शर्मा
और मेरा नाम है अक्षय अग्रवाल।
और यार आज की वीडियो ना उन बच्चों के लिए होने वाली है जो क्लास नाइन्थ के पेपर देकर अभी अभी class 10th में बस आ ही रहे हैं।
बिल्कुल, तो मतलब अब जैसे कि हमेशा से हर बार होता है कि जब भी नाइन्थ से टेंथ में आते हैं ना, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है कि डिफरेंट एनर्जी फील होती है, क्योंकि एकदम डिफरेंट हो गया ना, बहुत सारी चीजें एक बदलने वाले आपकी जिंदगी में।
यस,
पहला बोर्ड्स आप अपनी लाइफ का देने वाले हो, तो इसकी एक लाइफ में एक अलग ही इंपॉर्टेंस होती है। और लाइफ में जब आप आगे बढ़ोगे और पीछे मुड़ करके देखोगे तब आपको याद आएगा कि ये जो टाइम पीरियड था, जो टेंथ बोर्ड्स की जो एक साल का ये जो पीरियड होता है, ये कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लाइफ में आपके कुछ भी अचीव करने में।
एंड बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी होते हैं class 10th के लिए। अगर अभी आप लोग चैनल पे ही अपने सीनियर्स के कमेंट्स देखोगे सो they are like कि will miss class 10th, will miss this, will miss that.
obviously
तो बहुत ही यादगार साल आपके जीवन का रहने वाला है और आज हम दोनों आ गए हैं आप लोगों को बताने के लिए कि
बिल्कुल, how to start class 10th to score 98%, ठीक है,
तो यहाँ पर हम आपको एक कंप्लीट रोड मैप देने वाले हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि यार किस तरीके से आपको you know, आ, पढ़ाई अपनी शुरू करनी है, या क्योंकि अभी हमें पता है तुम लोग जस्ट एग्जाम्स दिए होंगे एंड अभी आ रहे होगे class 10th में, तो बहुत ही ज़्यादा ना एकदम नॉर्मल सा एटीट्यूड होता है कि अरे देख लेंगे, कर लेंगे, अभी तो शुरुआत है।
बिल्कुल। हम्म,
तो एक तरीके से इसे रियलिटी चेक मान लो, आईना मान लो, मिरर मान लो, या ये वीडियो को मतलब इस तरीके से समझो कि इस वीडियो में तुम्हें सारी बातें पता चलने वाली कि class 10th तुम्हें कैसे करनी है।
हम्म, हम्म,
तो प्लीज इस वीडियो को बिना स्किप किए देख लेना।
हम्म। और एक बात और कि भाई मैं ऐसी बात नहीं कर रहा कि बाकी आपने और भी वीडियोस देखी होंगी, आपने बाकी जगह पर भी लोगों से सुना होगा कि कैसे हमें स्टार्ट करना है, ठीक है, और उन्होंने भी अपना जो भी बेस्ट हो सकता है वो आप लोग को समझाया है। लेकिन ये वीडियो इसलिए डिफरेंट है क्योंकि यहाँ पर मैं आपको ये नहीं बताने वाला कि यार ये टफ होती है या ये डिफिकल्ट होगा class 10th, किस तरीके से आपको मतलब पढ़ना स्टार्ट करना है, मैथ्स में क्या पढ़ना है, साइंस में क्या पढ़ना है। यार अभी जब हम स्टार्ट करेंगे, जब हम पढ़ाना आपको स्टार्ट करेंगे क्लास में, तो हर क्लास के स्टार्टिंग में ही आपको यही चीज बताई जाएगी कि मैथ्स में क्या क्या चैप्टर्स है, क्या क्या चीजें हैं। तो ना तो मैं आपको ना तो मैथ्स की प्रॉपर स्ट्रेटजी बताऊंगा, ना साइंस की। ये कंप्लीट होगा जो आपको एक माइंडसेट देगा कि भाई अब पढ़ना है तो कैसे पढ़ना है और क्या डिफरेंस है जिसको हमें फुलफिल करना है ताकि आप 98% स्कोर कर सकें।
So let's start.
Yes ma'am.
All right,
तो सबसे पहली चीज एक बहुत सिंपल सी बात है कि जो बच्चे क्लास नाइन्थ में अभी नाइन्थ से टेंथ में आए हैं, हो सकता है कि आप में से कुछ बच्चों का स्कोर अच्छा रहा हो, 98, 99% आप लेकर के आए हो। हो सकता है कि कुछ का स्कोर आपका 50%, 60% या 70% के आसपास हो। सबसे पहली चीज कि नाइन्थ क्लास में कितने भी परसेंटेज आपके आए हो, ये टेंथ क्लास में इस पर डिपेंड नहीं करता कि आप टेंथ क्लास में कितने मार्क्स लेकर के आओगे। मतलब 98% वाला बच्चा भी क्लास टेंथ में 98% या उससे भी कम, मतलब कि 80% तक जा सकता है।
हम्म।
और वही एक 50% वाला बच्चा भी आपका क्लास टेंथ बोर्ड में 98% ला सकता है। और ये मैं वो शख्स बोल रहा है जिसने खुद भी ऐसा किया है। जबकि मैं क्लास नाइन्थ में था तो मेरा भी नाइन्थ का परसेंटेज बुरी तरह बिगड़ गया था। उसका एक सिंपल सा फंडा था कि नाइन्थ क्लास को सीरियस लिया नहीं था, लेकिन टेंथ क्लास में आकर के जब घर वालों ने प्रेशर क्रिएट करना स्टार्ट किया ना कि यार देखो ऐसे काम करोगे तो तुम्हें बाहर पढ़ने ही नहीं भेजेंगे, तुम्हें कोचिंग नहीं करवाएंगे, जेई की प्रिपरेशन नहीं करवाएंगे, तब इन चीजों की वजह से मैं सीरियस हुआ और अगेन मैंने मेहनत करी तो मैंने ईजिली अपने बोर्ड्स में मार्क्स स्कोर कर पाया। ठीक है, तो मेरा तो बहुत साल पहले का था, तब तो उस टाइम पे मैंने 85% स्कोर किया था, उस टाइम के लिए वो बड़ा इंपॉर्टेंट था, लेकिन आज के टाइम पर वही स्कोर आपके लिए 98% तक मूव कर चुका है, जो कि कंपटीशन पर डिपेंड करता है।
हम्म। तो बेसिकली यार यहाँ पर हम लोग ये बोलना चाहते हैं कि क्लास नाइन्थ में अगर आपके अच्छे मार्क्स आए हैं या फिर अभी रिजल्ट भी नहीं आया है और आपको लग रहा है आपके पेपर अच्छे गए हैं, तो ना टेंथ में ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है। एंड ऑन द कॉन्ट्रेरी अगर क्लास नाइन्थ में अच्छे मार्क्स नहीं आए हैं तो टेंथ में डीमोटिवेट भी नहीं होना है।
बिल्कुल बिल्कुल
तो हम यहाँ पर बच्चों आपको बताने वाले हैं बेसिकली, सबसे पहले ये नीचे आने से पहले मैं आपको बता दूं कि क्लास टेंथ अलग क्यों है, क्योंकि यार यहाँ पर आप ना बोर्ड एग्जाम दोगे। पहली बात तो बोर्ड कोई हवा नहीं है, ठीक है, एक नॉर्मल एग्जाम है। अभी के हम लोग एग्जाम ही देते आए हैं पूरे साल, यहाँ पर बस एक डिफरेंस है कि हमें बाहर जाकर देना है एग्जाम, बट इसकी प्रिपरेशन बच्चों बहुत अलग तरीके से होती है।
बिल्कुल बिल्कुल
तो यहाँ पर ना हम आपकी जर्नी को जीरो से लेकर 98% इवन प्लस पे कैसे जाना है ये बताएंगे।
एग्जैक्टली 98% पे बात कर रहे हैं।
जीरो का मतलब क्या है कि बिल्कुल स्टार्टिंग से आपको ये जो नया साल है कैसे शुरू कर सकते हो आप।
हाँ
एंड हम लोग ये बात गारंटीड अक्षर में लिख कर दे सकते हैं, अगर आपने फॉलो कर लिया ना, आप लोग खुद आकर बोलोगे कि यार हाँ ये चीज यूजफुल हुई, क्योंकि यार आप लोग हमारी जो अभी हाल ही की वीडियोस है उस पर कमेंट्स तक देख सकते हो कि आपके सीनियर्स जिन्होंने अभी अभी टेंथ के पेपर दिए उनका क्या कहना है इस बात पे।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चों एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर समझना, जैसे कि मैम ने बोला कि हम आपको एक्चुअल में यही बताएंगे कि आपको जीरो से स्टार्ट करना है और एकदम 98% तक जाना है। लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जो क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आता है, क्या क्लास टेंथ डिफिकल्ट है क्लास नाइन्थ से? तो सबसे पहली चीज, डिफिकल्ट वर्ड को अपनी डिक्शनरी से हटा देना है।
हटा दो बिल्कुल।
यहां पर डिफिकल्ट कुछ भी नहीं होता है, इंपॉर्टेंट है डिफरेंसेस को समझना कि क्लास टेंथ नाइन्थ से कितना डिफरेंस है, ठीक है, और उन डिफरेंस को जिसने भी फुलफिल कर लिया उसके लिए जीरो से 98% की जर्नी आसान होगी।
यस,
और जो इन डिफरेंसेस को फुलफिल नहीं कर पाया, उसने जैसे तैसे किसी भी तरीके से सोचा पढ़ लेता हूं कर लेता हूं, वो कुछ भी कर ले, लेकिन वो एक एक्सपेक्टेड जो वो ड्रीम एम सेट कर रहा है उस पर नहीं पहुंच पाएगा। तो अब हम बात करते हैं कि क्या है वो डिफरेंसेस। सबसे पहले
सबसे पहले बच्चों यहाँ पर बात है कि हमने पूरी की पूरी टाइमलाइन या फिर आप पूरा का पूरा स्केल बोल लो, उसको दो पार्ट में बांट दिया। अब वो दो पार्ट क्या है, एक है तुम्हारा सिक्सटी परसेंट, एक है फोर्टी परसेंट। ये सिक्सटी फोर्टी का फॉर्मूला क्या है, इसको जानना शुरू करते हैं।
चलिए, सबसे पहली चीज, अगर आप पिछले आज से पांच साल पहले की मैं बात करूं, पांच साल पहले की कहानी ये थी कि अगर आप एनसीईआरटी कर लेते हो तो अस्सी परसेंट आपका पेपर एनसीईआरटी से आते आता था।
एनसीईआरटी से आता है। हम्म हम्म
लेकिन अब जैसे जैसे चीजें चेंज हो रही हैं, आपको पता है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ गई जिसमें ब्रिटिश काउंसिल के साथ कोलैबोरेशन हो गया। इसकी वजह से अब जो लेटेस्ट पेपर हो रहे हैं, चाहे आप इस साल का भी पेपर देखेंगे, आपके सीनियर्स कमेंट करके बता भी सकते हैं कि पेपर पैटर्न में एक ड्रेस्टिक चेंज आया है, जिसमें हम बोल सकते हैं कि अब एनसीईआरटी का रोल 60 परसेंट रह गया है और 40 परसेंट जो है वो कॉम्पिटेंसी फोकस्ड हो चुका है, जिसमें आपको रटा हुआ ज्ञान, रट्टाफिकेशन इंपॉर्टेंट नहीं होता, वहां पर आप किस तरीके से डेप्थ में कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं, सीख रहे हैं और उस पर बेस्ड जो क्वेश्चंस अलग-अलग तरीके के बनते हैं, पिक्चर बेस्ड, मैप बेस्ड, हर तरीके के क्वेश्चन बनते हैं, वो चीजें अब आपको 40 परसेंट में करनी पड़ेगी और वो चीज आपको 60 परसेंट हेल्प सिर्फ एनसीईआरटी करेगी, बाकी की 40 परसेंट हेल्प आपको इस तरीके से प्रिपरेशन करने में लगेगा।
हम्म।
चलिए,
बट इसको आप ऐसा बच्चों बिल्कुल भी मत समझिएगा कि आ, हम लोग किसी की वैल्यू यहाँ पर कम बता रहे हैं। एनसीईआरटी को हम पहले भी गोल्ड बोलते थे, आज भी एनसीईआरटी गोल्ड ही है।
बिल्कुल, हम्म,
तो जितना भी आपका ये यहाँ पे आप देख सकते हो ना, ये जो बेसिक लेवल है ना, जितना आपका ये जो साठ परसेंट की अगर हम पहले बात करें, ये बेटा आपका ना एनसीईआरटी से ही कवर होगा, ठीक है।
जी,
अब इसमें आपके बहुत सब्जेक्ट्स आते हैं, मेनली जो आप लोगों को देखोगे वो मैथ, साइंस, इंग्लिश और एसएसटी पे फोकस करते हैं, और इंग्लिश पे तो लोग लास्ट में जाके सीरियस होते हैं क्योंकि वो एक लैंग्वेज सब्जेक्ट है।
ऑब्वियस
बट आपने देख लिया होगा इस साल मैंने हिंदी भी पढ़ाई है, अक्षय ने आईटी और तुम्हारा सीए भी पढ़ाया है।
IT computer application,
ये हमने हमें पढ़ाने पे ये मजबूर क्यों हो गए? क्योंकि बच्चों को लास्ट में जाके समझ में आया कि भाई इनकी भी वैल्यू है। ये जो तीन सब्जेक्ट है ना तुम्हारे, हिंदी, इंग्लिश लैंग्वेज और उसके अलावा आईटी और सीए, इनकी भी वैल्यू है।
हम्म, ऑब्वियसली
तो आपके ये जो नंबर है ना बेटा जी, ये केवल ये मेन सब्जेक्ट से नहीं आएंगे, ये सारे के सारे जब आप मिला दोगे ना तब ये सिक्सटी परसेंट आप लोग यहाँ पर स्कोर कर पाओगे। तो एनसीईआरटी तो बेटा जी हमें डेफिनेटली पकड़ के चलना ही है, ठीक है।
करनी करनी है, करनी करनी है। चलिए, तो अब यहां पर हम ये बात तो समझ में आ गई कि देखो एनसीईआरटी तो हर कोई पढ़ाएगा, हम भी पढ़ाएंगे और बाकी सब भी, हर कोई आपको पढ़ाएगा। बात आती है ये 40 परसेंट के लिए हमें क्या चीजें करनी है जो कि आप लोग के लिए भी नया होगा, ठीक है। सबसे पहली बात, स्कूल क्लास नाइन्थ में पेपर स्कूल के टीचर सेट कर रहे हैं, कॉपी कौन चेक कर रहा है, स्कूल के टीचर चेक कर रहे हैं।
हम्म स्कूल के टीचर चेक कर रहे हैं
उसके बाद आपको पेपर देना कहां पर है, स्कूल में ही देना है। सारी की सारी प्रोसेस आपके स्कूल, जैसे कि एक बिल्कुल
स्कूल में। एंड इवन सर आपने ये भी देखा होगा कि मैम दो चैप्टर पढ़ाती है स्कूल में, अगर दो चैप्टर का टेस्ट ले लिया मैडम ने तो हो सकता है उसमें से भी जो क्वेश्चन है वो आपके फाइनल में आ जाए, तो वहां से भी मदद मिल जाए।
बिल्कुल बिल्कुल, मतलब टीचर ने बोल दिया ना ये इंपॉर्टेंट, इसको गोला लगा लो, तो वो गोला लगाने वाला क्वेश्चन ही पेपर में दिख जाता है, ठीक है।
हाँ, गोला लगा लो। या
तो अब यहाँ पर क्योंकि सारा का सारा आपको एक हवाले कर दिया सीबीएसई के, अब सीबीएसई क्या करेगा, वो अपने अकॉर्डिंग सब कुछ काम करता है। वो आप लोग के लिए सैंपल पेपर निकालता है, उस सैंपल पेपर को देख करके आधे बच्चों को समझ में आता है अरे बाप रे ये तो हमने पढ़ा ही नहीं था।
पेपर ऐसा आएगा।
फिर सैंपल पेपर से हम फ्री होते हैं कि बाद में वो प्रैक्टिस पेपर निकाल लेता है जो कि उससे भी ज्यादा तगड़ा होता है, और देन पेपर से एक हफ्ते पहले वो हैंडबुक आप लोग के लिए लॉन्च कर देता है, जिसमें देखते हैं कि सब कुछ ही डिफरेंट हो गया। तो बच्चों इसलिए जरूरी है कि ये जो 40% है इसमें हम sample papers, previous year questions और जो कि आपको मालूम है कि जो आपका 40% जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड है उसमें आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आएंगे। उसके बाद केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन, तीन से तीन क्वेश्चन केस स्टडी पर बेस्ड आ रहे हैं, and creative thinking. Creative thinking इसलिए क्योंकि जो क्वेश्चंस आपके हैंडबुक में सीबीएसई ने डाले या किसी भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस में लेकर के आते हैं, ये सभी क्वेश्चंस आपके थोड़े से एडिशनल बोल सकते हैं कि आपकी थिंकिंग पर बेस्ड होते हैं कि आप कितना डेप्थ में कॉन्सेप्ट को समझ पा रहे हैं। तो ये चीजें 40% पोर्शन आपका कवर करने वाली है।
अब यहाँ पे बच्चों एक बारी मैं आपको ओवरऑल बता दूं कि हम दोनों ही यहाँ पर आपको क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं कि पहले बात की class 9th में आपके कितने भी नंबर आए हों, डीमोटिवेट नहीं होना है, ना ही ओवर कॉन्फिडेंट होना है। दूसरी बात, class 10th आपका बोर्ड एग्जाम है, यानी कि आप बाहर जाकर पेपर दोगे, पेपर कोई और सेट करेगा, पेपर चेक कोई और करेगा, सब लोग मतलब उसे नहीं पता आप कौन हो और आपको नहीं पता वो कौन है। तो यहाँ पर हम लोग क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बहुत सारे मैक्सिमम बच्चे इवन इस साल के भी जो हमारे बच्चे रहे हैं, ये वो 40% ना लास्ट फरवरी में जाके करते हैं। और हम यहाँ पर समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये 60-40 को साथ में लेकर आप शुरू से कैसे चले कि आपको आगे चल के जनवरी फरवरी में प्रेशर ना फील हो और आप अच्छे से अपना बोर्ड एग्जाम दे पाओ।
बिल्कुल, सबसे बड़ी प्रॉब्लम। एग्जैक्टली,
तो यहाँ पे हमने बेसिक बताया है अक्षय और मैंने कि 60% में आपका ये ये चीजें तो आएंगी, 40% आपका ये भी है कि भाई सैंपल पेपर पीवाईक्यू अगर हम ये सब करते हुए चलेंगे ना बच्चों, अभी आपको लग रहा होगा अरे इतना सारा है, अभी जब हम इसको तोड़ेंगे ना आपको लगेगा अरे इतना आसान है, ठीक है।
हाँ जी, एग्जैक्टली।
तो ये 60-40 बच्चों हमें साथ साथ अब लेकर चलना है।
तो इसके लिए बेसिकली सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है आपका अर्ली स्टार्ट। अब अर्ली स्टार्ट क्यों बोल रहे हैं? देखिए एक सिंपल सी बात है, यहाँ पर पूरा आप देख सकते हैं कि अगर अभी से आप पढ़ना स्टार्ट करते हैं, दैट इज एक पूरा कैलेंडर आप देख सकते हैं कि अप्रैल मई जून, यानी कि अप्रैल से काउंट करोगे तो आपके पास टोटल 9 मंथ्स है, ठीक है।
एंड इसमें भी सर आप मतलब लोगों को लगता है एक साल है, एक साल, एक साल नहीं है।
एग्जैक्टली, एक साल नहीं है
दूसरा तुम्हारी नवंबर दिसंबर में शादियां इतनी आ जाती है ना, तुम लोग रेजिस्ट कर पाते हो वहां पर जाना, जो हमने इस साल बच्चों को देखा है।
ऑब्वियसली, बिल्कुल। मतलब आप पूरा अगर ध्यान से पूरे मैप को समझो इसको, तो यहाँ पर पहली बात तो अगर आप मान लो अप्रैल से स्टार्ट करते हो, अर्ली स्टार्ट आप करते हो, पहले 3 मंथ्स आप पता भी नहीं चलेंगे, आप फ्लो अपना बनाते रह जाओगे, ठीक है।
फ्लो में ही आओगे हाँ।
तो अगर आप अभी से स्टार्ट कर लोगे तो एक अच्छी बात है कि मान लो इन थ्री मंथ्स में आपने अपने सिलेबस का फोर्टी परसेंट पोर्शन भी कंप्लीट कर लिया, ठीक है, तीन महीने इनफ होते हैं फोर्टी परसेंट सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए। फिर जुलाई अगस्त सितंबर यहां पर ऑटोमेटिकली आप थोड़ा सा पोटेंशियल में आ जाओगे और ज्यादा एनर्जी आपके अंदर आ जाएगी। तो डेफिनेटली बचे हुए सिक्सटी परसेंट के लिए आपके पास इतना टाइम होगा, क्योंकि उस टाइम पर शादियां आएंगी, दुनिया भर की चीजें आएंगी, फैमिली फंक्शंस आएंगे, तो तब आप सिक्सटी परसेंट यानी कि नाइन मंथ में सिक्सटी परसेंट तब आप इजीली कर सकते हो। और दिसंबर के बाद का जो टाइम होता है, जो कि यहां पर मेंशन नहीं किया, वो टाइम पीरियड होता है जहां पर आपको ऑब्वियस सी बात है कि जब पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेते हो तभी तो आप सैंपल पेपर लगाओगे, तभी तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओगे, तो उसी टाइम पर सीबीएसई भी अपना सैंपल पेपर आपके लोग के लिए निकाल देता है। तो दैट्स वाई बच्चों अर्ली स्टार्ट सबसे ज्यादा यहां पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
हम लोग ना बहुत ज्यादा लेजी हो जाते हैं यहाँ पर यार। बेसिकली हम लोग, तुम्हें लग रहा होगा अरे ज्ञान दे रहे हैं, ये बातें ना तुम्हें रियलाइज होंगी इस साल में, क्योंकि जो हमारे बच्चे रहे हैं लास्ट बैच के भी, यूट्यूब के भी, हमारा एक्सपीरियंस ये जो बोल रहा है, ठीक है।
बिल्कुल
बेसिकली यार देखो, जनवरी फरवरी तुम्हारा ये नहीं है कि तुम चैप्टर लेकर बैठो। class 10th में भी बच्चे मुझे तब बोल रहे थे इंग्लिश में, मैम द प्रपोजल करा दो। अरे वो टाइम नहीं है द प्रपोजल करने का, वो टाइम है क्वेश्चंस करने का, वो टाइम है सैम्पल पेपर करने का, वो टाइम है दिमाग लगाने का रीडिंग पैसेज में।
एग्जैक्टली
So what we are trying to say is कि मुझे हमें पता है कि आप लोग अप्रैल और मई में तुम्हारा समर वेकेशन भी आ जाता है, तुम लोग ऐसे ही ढीले से होकर पढ़ोगे, बट चाहे तुम ढीले से पढ़ो बट एटलीस्ट तुम्हें स्टार्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है, बिकॉज लमसम तुम पे जो अच्छी तैयारी के लिए टाइम होता है ना, वो छह महीने ही होते हैं, एक साल बच्चों नहीं होता।
एग्जैक्टली
अब अर्ली स्टार्ट को ना हम लोगों ने तीन हिस्सों में बांट दिया है एंड होते भी तीन हिस्से हैं।
ऑब्वियसली बिल्कुल
सबसे पहले बच्चों अगर हम स्टार्टिंग की बात करें, अगर मैं फर्स्ट पॉइंट यहाँ पर एक्सप्लेन करूं, स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा जरूरी होता है पढ़ने के लिए, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल स्ट्रक्चर हम्म हाँ जी
मैं इस साइड आ जाती हूँ। सो, बच्चों स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा जरूरी होता है पढ़ने के लिए, यानी कि एक प्रॉपर स्ट्रक्चर कि हमें you know प्रॉपर एक लेक्चर मिल रहा है, चैप्टर नंबर वन से हम शुरू कर रहे हैं, उन लेक्चर के साथ साथ यार हमें नोट्स मिल रहे हैं उस चैप्टर के, ठीक है। उन लेक्चर्स में एनसीईआरटी भी इंक्लूड है, उस लेक्चर में हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी इंक्लूड है, उसी लेक्चर में हमें कंपिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन भी इंक्लूड है। तब जाकर बच्चों हमारा ना एक चैप्टर हम बोल सकते हैं अब हमारा चैप्टर कंप्लीट है।
कंप्लीट हो जी
बच्चे क्या करते हैं, अगर मैं इंग्लिश का एग्जाम्पल लूं सर, समरी पढ़ ली एक चैप्टर की, चैप्टर हो गया।
बस
जैसे द रोड नॉट टेकन एक पोम थी class 9th में, वो समरी पढ़ ली, चैप्टर नहीं हुआ। जब तक तुमने उस चैप्टर के एनसीईआरटी समझी नहीं, क्वेश्चंस नहीं समझे, उसी चैप्टर से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तभी के तभी नहीं लगाए।
पीवाईक्यू नहीं लगाए
ये नहीं है कि पहले पूरी बुक करेंगे फिर पूरी बुक के पीवाईक्यू, चैप्टर वाइज पीवाईक्यू नहीं लगाए और चैप्टर वाइज तुमने कंपिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन नहीं करे, तब तक एक चैप्टर नहीं हुआ। इसको दिमाग में बिठा लो। तो ये स्ट्रक्चर बेटा जी फॉलो करना बहुत ज्यादा जरूरी है। साथ ही साथ प्रॉपर नोट्स अगर आप नहीं बना सकते उसका भी सॉल्यूशन हम लाए अभी बताएंगे आगे, बट प्रॉपर नोट्स उसके साथ होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि एंड मोमेंट पे जैसे अक्षय ने बताया, यहाँ पर जाकर अगर तुम दिसंबर में वीडियोस देख रहे हो एक एक चैप्टर की, डजंट मेक एनी सेंस, कि तुम पहले चैप्टर की वीडियो देख रहे हो दिसंबर में जाके, तब काम आएंगे तुम्हारे नोट्स अगर तुमने ऑलरेडी ये स्ट्रक्चर वाइज चैप्टर की प्रिपरेशन कर रखी है।
बिल्कुल जरूरी है, पॉसिबल नहीं है, कर लिए। हम्म। अब दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जब आपने चैप्टर पढ़ लिया, क्वेश्चंस आपको क्लासेस में करवा दिए गए, अब नेक्स्ट लेवल पे इंपॉर्टेंट आता है कि भाई आप प्रिपरेशन कैसे करोगे। उसके लिए आपको अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी होती है, ठीक है। तो प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपके पास होने चाहिए कि हर चैप्टर से रिलेटेड, जैसे कि आपको हमने लास्ट ईयर बच्चों को 500 क्वेश्चंस की पीडीएफ प्रोवाइड करी थी।
पीडीएफ दी थी, यस।
उसके अलावा भी मैंने अलग-अलग टाइम टू टाइम बच्चों को अलग-अलग क्वेश्चंस की पीडीएफ या खुद भी क्वेश्चंस बना बना करके सेंड किए थे।
इवन सर मैंने भी, आप मानोगे नहीं, मैं बच्चों को जैसे इंग्लिश का अगर मैं बताऊं तो मैंने क्या करा था, मैंने एक चैप्टर पढ़ाया था, चैप्टर के बाद एनसीईआरटी के क्वेश्चन, चैप्टर मैंने लाइन बाय लाइन पढ़ाया, फिर एनसीईआरटी के क्वेश्चंस, उसी के साथ उन्हें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और एक्स्ट्रा क्वेश्चन सब करा दिया, तब तब मैं दूसरे चैप्टर पे मूव ऑन करी।
बिल्कुल मैम, हम्म, बिल्कुल मैम, हम्म,
वही सेम, मतलब जब मैंने तुम्हारी मैराथन ली थी तो तुम्हें भी इसी टाइप से पढ़ाया था, बट ये है कि जब पेड वाले बच्चों को पढ़ाया था तब थोड़ा और डिटेल में और क्वेश्चंस के साथ पढ़ाया था।
हम्म, एग्जैक्टली।
वैसे ही तुम्हें पढ़ना है।
तो ये चीज यहाँ पर आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चंस करने ज्यादा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद तीसरा जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो है आपका एग्जामिन। एग्जामिन में मतलब बच्चों क्या हुआ कि सबसे पहले आपने एक चैप्टर पढ़ा, तो उस चैप्टर का चैप्टर टेस्ट आपको करना चाहिए, ठीक है, ताकि उस चैप्टर से रिलेटेड जो भी टेस्ट दोगे तो पता चलेगा ये चैप्टर कितना आपका स्ट्रांग हुआ। अब आपने दो तीन चैप्टर पढ़ लिए, ठीक है, अब पिछले चैप्टर का टेस्ट तो दोबारा तो दोगे नहीं, तो अब आप वहां पर दोगे बच्चों यूनिट टेस्ट, जिसमें दो से तीन चैप्टर की जो मिला करके यूनिट बन रही है उसका टेस्ट दोगे। और इस तरीके से जब आप कंप्लीट कर लेते हो देन आपको इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं सैंपल पेपर्स, ठीक है।
सैंपल पेपर।
अब लोग गल, गलती क्या करते हैं कि उन्होंने पूरा का पूरा साल में पढ़ा, कभी कोई चैप्टर टेस्ट, यूनिट टेस्ट कुछ भी नहीं दिया, सॉरी मैम, हाँ जी, उस sorry ma'am, sorry, Okay.
<laughs> अक्षय मेरे पे गिर जाता but it's okay. हाँ
और उसके बाद सीधे सैंपल पेपर्स पे जाते हैं, पहली बार जाकर के टेस्ट देने बैठ गए या प्री बोर्ड्स में पहुंच गए मैम।
ट्रू। हम्म।
इसीलिए होता है कि प्री बोर्ड्स में आधे से ज्यादा बच्चों की हालत खराब हो जाती है, उनको मार्क्स नहीं समझ में आ रहे होते, ठीक है, कि मार्क्स जा कहाँ रहे हैं हमारे।
ट्रू।
तो ये चीज आपको चैप्टर टेस्ट, यूनिट टेस्ट और सैंपल पेपर्स के थ्रू आपको हेल्प करेगा। ये टेस्टिंग सबसे ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीजें बच्चों आपको यहाँ पर करना है।
अब यहाँ पर हमारा प्रेपरेशन मिट गया है तो इसको मैं एक बार ही लिख देती हूँ सर, ठीक है।
अच्छा जी,
प्रेप हमने एक्चुअली दो में बांटा था, जो अक्षय ऑलरेडी बता चुका है।
हाँ जी, हाँ जी,
एक था तुम्हारा माइन्यूट लेवल पे और एक था तुम्हारा मेजर लेवल पे, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो जो मेजर लेवल पे था वो था तुम्हारा बोर्ड से रिलेटेड, और ये जो था तुम्हारा माइन्यूट लेवल पे ये था जो तुम्हारे स्कूल वाले यू नो कभी भी एग्जाम उठा के ले लेते हैं।
हम्म
सो, यहाँ पे ओवरऑल हम लोग तुम्हें क्या बताना चाहते हैं बच्चों कि मान लो तुमने अर्ली स्टार्ट कर दिया, तुमने पढ़ाई शुरू कर दी, हमने तुम्हें चैप्टर नंबर वन पढ़ाया।
हम्म
अब तुम्हें पढ़ना किस हिसाब से कि चैप्टर नंबर वन पढ़ा एनसीईआरटी का, ठीक है, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करे, उसी के साथ साथ जब तुम्हें उसके एक्स्ट्रा और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी कर लोगे ना तो तुम्हारी सरदर्दी खत्म हो जाएगी कि ये तो हम आगे करेंगे।
बिल्कुल।
एंड इसी हिसाब से जब तुम्हारी पूरे की पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा, जब तुम यहाँ तीसरे नंबर जो अक्षय ने बताना कि तुम एग्जामिन वाले फैक्टर पे आओगे, तब तुम्हें बहुत रिलैक्स फील होगा।
एग्जैक्टली।
क्यों? क्योंकि तुम्हें चैप्टर पढ़ना ही नहीं है, तुम ऑलरेडी बहुत बार पढ़ चुके हो, क्वेश्चन कर चुके हो, अब सिर्फ तुम्हें यहाँ पे टेस्ट टेस्ट सैंपल पेपर अपने निकालने हैं, ठीक है?
हम्म। बिल्कुल। तो ये चीज अच्छे से तरीके से आप समझ लो और इसको अगर आपने एक बार ढंग से फॉलो कर लिया तो मतलब कुछ भी नहीं है जो आप अचीव यहाँ पर नहीं कर सकते, मतलब 98% बहुत इजीली कर सकते हैं।
नहीं कर सकते हो, ये बहुत आसानी से हो जाएगा।
बस बिल्कुल ये चीज आपको फॉलो करनी है और इसी वजह से हमने आपके लिए अपना Believers Batch निकाला है, जिसमें ये सारी की सारी फैसिलिटी, सब कुछ जो भी हमने आपको बताया, चाहे वो आपके लेक्चर्स हैं, लेक्चर्स से रिलेटेड जो उसके अंदर कंटेंट देने वाले हैं, या फिर जो भी आपके प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, या फिर आपकी टेस्ट सीरीज, सब कुछ आपको Believers Batch में हमको मिलेगा।
Believers Batch निकाला है class 10th के लिए, बैच में मिलेगा,
चलिए, और यहाँ पर जैसे कि हमने बोला कि हिंदी, आईटी और कंप्यूटर एप्लीकेशन के लेक्चर्स भी आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। साथ ही साथ बिलीवर 2022-23 का कि किसी को कुछ आगे का चैप्टर पढ़ना है तो वो हमारे लास्ट ईयर के लेक्चर्स को देख करके एक तरीके से आपके लिए एक बेहतरीन खजाना हो गया है।
मिल रहे हैं।
यहाँ पर आप फटाफट से जाकर के कोई भी टॉपिक कभी भी आगे का बढ़ करके भी रिवाइज कर सकते हैं। चलिए
यानी कि इस साल का तो हम तुम्हें पढ़ा ही रहे हैं, है ना, बट जो पिछले साल हमने बच्चों को पढ़ाया था वो कोर्स भी हम तुम्हें दे रहे हैं, ताकि लेट्स से अभी यहाँ पर हम शुरू में ऑब्वियसली चैप्टर 1 से ही शुरू करेंगे।
पूरी तरीके से।
मान लो हम लोग चैप्टर 3 4 पे है और तुम्हारी मैडम ने, स्कूल वाली ने ऑटोमेटिकली चैप्टर नंबर 6 उठा लिया और तुम्हें वो देखना है, तो तुम लोग इस कोर्स में जाकर वो चीज भी देख सकते हो साथ ही साथ, ठीक है।
हम्म, हम्म, मतलब पूरा कोर्स ही तुम्हारे पास एक तरीके से स्टार्टिंग से अवेलेबल रहेगा।
यस,
उसके अलावा भाई सबका ड्रीम होता है कि भाई हमें अपना बोर्ड्स के बाद यानी कि इलेवन ट्वेल्थ से किसी को डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है। तो इस बार हमने क्या किया बच्चों, जेई नीट की फाउंडेशन क्लासेस लाइक एनटीएसई या ओलंपियाड वाला पोर्शन भी ऐड कर दिया, ताकि आप लोग साल भर अपने आप को थोड़ा सा एडिशनल इंफॉर्मेशन इंक्लूड करते रहो, जो आपकी जो थिंकिंग लेवल को अपग्रेड करने वाली बात हो रही थी वो यहाँ पर आपको मिल जाएगी।
बेस सेट हो जाएगा बेसिकली तुम्हारे लोगों का।
बिल्कुल एक बेस आपका सेट हो जाएगा। इसके अलावा सैंपल पेपर, 500 क्वेश्चंस और डायरेक्ट आपके live sessions and Zoom seminars हम आपके कंटिन्यूअसली कंडक्ट करते रहेंगे, जो आपको बहुत हेल्प करेंगे हमसे जुड़ने के लिए, और आपके जो भी टाइम टू टाइम आपको गाइडेंस चाहिए वो सब चीजें आपको इस बैच में देखने को मिल जाएँगी।
प्लस यहाँ पर ये जो दो सैंपल पेपर्स है ना, ये हम लोगों ने खुद बनवाए हैं, ठीक है, हमारी टीम से, टीम के साथ बैठकर। एंड ये सैंपल पेपर्स हम लोग ऑब्वियसली तुम्हें तब कराएँगे जब तुम लोग पूरा प्रिपेयर हो जाओगे। ऑब्वियसली सीबीएसई अपना निकालता है, प्रीवियस ईयर भी कराएँगे, इस साल के भी। उसके साथ साथ ये तुम्हारी बहुत हेल्प करेगा। यानी कि यार हमारे जो यूट्यूब के भी बच्चे थे, जो पेड बैच के भी बच्चे थे, उनका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा है इस साल। ऑब्वियसली तुम लोगों ने वीडियोज में देखा होगा। सो या आगे यार ये तो मिलेगा ही तुम्हें, मतलब हर एक चैप्टर का डिटेल में तो हम तुम्हें पढ़ाएँगे ही लाइन बाय लाइन, साथ ही साथ उसका हम तुम्हें वन शॉट भी देंगे, यानी कि वन शॉट लेक्चर भी सेम चैप्टर का तुम्हें मिल जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो बच्चों बस इसीलिए आप लोग जल्द से जल्द इस कोर्स को ज्वाइन करिए और
मतलब इसी के ये, ये सब तो देखो हर कोर्स में होता है, टीचर स्लाइड हो गया, चैप्टर टेस्ट हो गया, होमवर्क हो गया, नोट्स, तो ये सब तो तुम्हें डेफिनेटली यहाँ पर सारी चीजें, ये तो एड ऑन्स हैं जो मिलेंगे।
बिल्कुल।
ये हमारे कुछ सुपर फीचर्स थे क्योंकि ये कोई नहीं देता हिंदी I T C A, तो ये तुम्हें यहाँ मिल रहा है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
Believers पिछले साल का कोर्स तुम्हें पूरा यहाँ मिल रहा है, जेई नीट की फाउंडेशन क्लासेस मिल रही है, दो सैंपल पेपर, तो ये कुछ हमारे सुपर फीचर्स थे जो तुम्हें डेफिनेटली यहाँ पर मिल रहे हैं। अब इसका जो प्राइस है,
और ये एग्जैक्टली ये कोर्स आपको इस टाइम पर बच्चों जो थर्टी फ़र्स्ट ऑफ़ मार्च है उससे पहले आपको ये कोर्स थ्री ट्रिपल नाइन का है और उसके बाद ये फाइव ट्रिपल नाइन का हो जाएगा। तो अभी ऑफ़र थर्टी फ़र्स्ट ऑफ़ मार्च तक वैलिड है, तो फटाफट से आप इस कोर्स को अभी इनरोल कर लीजिए। और इसके लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं zero one two four seven five eight two five zero या फिर आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।
या WhatsApp भी कर सकते हो।
तो जल्दी से जाइए, कोर्स को ज्वाइन करिए और अर्ली स्टार्ट करिए ताकि आप टाइम पर अपना सिलेबस फिनिश कर सके और सारी की सारी चीजें अच्छे तरीके से कंप्लीट कर सके।
और कोर्स अगर कहाँ पर होगा किसी को डाउट है तो वो डाउटनट की ऐप पर होगा।
ऐप पर होगा।
आप डाउटनट की ऐप इंस्टॉल करके अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो भी आप ये कोर्स खरीद सकते हो। आपको कूपन कोड Believers लगाना होगा एंड ऑफर थर्टी फ़र्स्ट मार्च तक ही है। कोर्स बहुत जल्दी शुरू हो रहा है class 10th का न्यू कोर्स एंड लास्ट वाला बहुत ही सक्सेसफुली हिट रहा है।
एग्जैक्टली।
सो वी वुड सजेस्ट कि हाँ आप लोग जल्दी से ज्वाइन कर लो बच्चों। एंड प्लीज़ ये जो कुछ बातें हमने बताई है ना, इसको आप लोग अपने ध्यान में रखना।
चलिए जरूर से फॉलो करना।
एंड इस कोर्स के अंदर भी हम लोग ये सब तुम्हें कराने वाले हैं, यानी कि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं ना कि यार हम पढ़ तो लेंगे, हमें प्रीवियस ईयर ढूँढने पड़ेंगे, यहाँ वहाँ से हमें चीजें ढूंढनी पड़ेंगी, इसी में आधा टाइम निकल जाएगा। तो यहाँ पर तुम्हें कोई चीज ढूंढनी नहीं पड़ेगी, सारी चीजें हम लोग तुम्हें खुद देंगे, ठीक है।
बिल्कुल।
So that's all I guess sir.
हाँ जी, तो बस
तो हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बच्चों। कमेंट करके जरूर बताना कि आज की वीडियो ऑब्वियसली कुछ तो हेल्प किया होगा आज की वीडियो ने। So we'll be waiting for all your comments. Thank you so much, bye bye.
thank you so much to everyone.